हेलो बच्चों, नमस्कार। प्यारे बच्चों, आज हम न्यू चैप्टर साइंस का 14 चैप्टर SOURCE OF ENERGY शुरू करने जा रहे हैं। वैसे बच्चों देखो, ये चैप्टर पूरा ओरल बेस्ड है, लेकिन इसमें कुछ कुछ बातें समझानी पड़ती हैं, इसलिए इस चैप्टर को मैं उठा रहा हूँ और सॉरी आपके सामने ये चैप्टर को रिप्रेजेंट कर रहा हूँ। ठीक है, चलिए, चैप्टर का नाम है SOURCE OF ENERGY। बच्चों क्या होता है SOURCE OF ENERGY? प्यारे बच्चों, यानी SOURCE OF ENERGY का मतलब यहाँ पे ये है कि जो भी एनर्जी हम लोग गेट कर रहे हैं उसके क्या सोर्सेज हो सकते हैं। क्या वो हवा हो सकता है, क्या वो कोई ऑयल हो सकता है, क्या वो भाई कोई ऐसा पत्थर हो सकता है जिसमें से फ्यूल निकले, क्या वो ऐसा कोई लकड़ी हो सकती है जिससे फ्यूल निकले, ठीक है, क्या भाई पानी हो सकता है, क्या वो किसी की हीट हो सकती है, क्या वो किसी जमीन की हीट हो सकती है, क्या वो किसी वेव की एनर्जी हो सकती है। तो किसी भी चीज से, किसी के जरिए अगर हमें एनर्जी मिल रही है और उसका हम यूज करके अपने रेगुलर लाइफ में कुछ चेंजेस ला रहे हैं, तो वो हमारे लिए सोर्स ऑफ क्या है बच्चों, एनर्जी है। ठीक है बच्चों, एनर्जी दो प्रकार की होती है, एक रिन्यूएबल और एक नॉन रिन्यूएबल, एक नवीकरणीय एक अनवीकरणीय। भाई नवीकरणीय कौन से होते हैं, रिन्यूएबल कौन से होते हैं, जिनको आप कन्वर्ट करके मतलब दोबारा भी यूज में ला सको। मतलब अगर एक बार उस एनर्जी का आपने यूज कर लिया तो दोबारा भी कर सकते हो। जैसे वाटर, भाई वाटर को इवेपोरेट कर दो, भाप बन के ऊपर चला जाएगा, बारिश बन के फिर वापस आ जाएगा। सनलाइट, उसका यूज करके आप भाई सोलर कुकर वगैरह ये सब भाई आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अगला आता है नॉन रिन्यूएबल, जिसका आप दोबारा कभी इस्तेमाल नहीं कर सकते, एक बार अगर आपने उस एनर्जी को खर्च कर दिया तो। जैसे पेट्रोलियम या पेट्रोल, भाई पेट्रोल एक बार खर्च कर दो तो ऐसा कभी नहीं हो सकता कि आपको दोबारा खर्च, दोबारा खरीदने की जरूरत नहीं है। एक बार करवाते हो खर्च हो जाता है, फिर दोबारा डलवाते हो। फिर कोयला जलाते हो, अगर वो खत्म हो जाता है फिर दोबारा। सिलेंडर आपके घर में आता है, एक बार खत्म होता है दोबारा फिर भरवाते हो। तो यानी आप क्या देखते हो, ये चीजें एक बार खत्म होने के बाद दोबारा रिन्यू नहीं होती, ये हमें आगे और खर्च करना पड़ता है। ठीक है, तो बच्चों इस तरीके से एनर्जी से मिलने वाली चीज हमारे पास आ गई फ्यूल। क्या आ गया भाई, फ्यूल। तो the material which are burn to produce heat energy are known as fuel. मतलब क्या बच्चों, ऐसा प्रोडक्ट जिसको जलाने के बाद भाई एनर्जी, हीट एनर्जी मिले, उसे हम फ्यूल कहते हैं। ठीक है, जैसे LPG, coal, wood, kerosene oil, diesel, petrol, ये सब। ठीक है, हाँ जी। अगला आता बच्चों के आइडियल फ्यूल। अब देखो एक बच्चों एक, एक टर्म होती है कैलोरीफिक वैल्यू। क्या होता है कैलोरीफिक वैल्यू? ठीक है, हिंदी में होता है इसका ज्वलन तापमान, ज्वलन तापमान, ठीक है जी, कि किसी भी चीज का भाई ज्वलन ताप का मान कितना है, उसका मतलब जब वो हीट करेगा तो कितनी ज्यादा हीट। अब जैसे अगर मैं तीन उदाहरण लूं भाई, मैं एक जगह ले लूं मान लीजिए लकड़ी वुड, एक जगह ले लूं कोल, और एक जगह ले लूं भाई मैं एलपीजी। आपको मैं बोलूं भाई तीन बंदे हैं एबीसी, तीन बंदे हैं एबीसी, ठीक है, उनको मैंने बोला भाई इस पे चाय बनाओ, ठीक है, तो तीनों में जल्दी चाय किस पे बन जाएगी? ऑब्वियस सी बात है एलपीजी पे जल्दी बन जाएगी, थोड़ा लेट बनेगी कोल पर, ठीक है, और सबसे धीरे जो बनेगी वो किस पे बनेगी? वुड पर। क्यों? क्योंकि इनकी कैलोरीफिक वैल्यू जो है, इनके आग की कैलोरीफिक वैल्यू जो है वो बहुत कम है, किसकी? वुड की, जबकि एलपीजी की कैलोरीफिक वैल्यू क्या है? ज्यादा। मतलब ये भाई हीट ज्यादा से ज्यादा प्रोड्यूस कर सकता है, जबकि वुड इतनी ज्यादा हीट प्रोड्यूस नहीं कर सकता है। अब ये मत कहना कि सर हाथ जलाएँगे तो इससे भी जलेगा, हाथ जलाएँगे तो इससे भी जलेगा, बात हाथ जलाने की नहीं है, ठीक है, बात है कि कौन कितनी जल्दी उसको इतना टेम्परेचर दे दे, इतनी इग्निशन टेम्परेचर दे दे कि भाई वहाँ तक रीच कर सके, कि जल्दी से जल्दी खाने को उबाल सके, पका सके। तो एलपीजी सबसे ज्यादा अच्छी इग्निशन टेम्परेचर रखता है, इग्निशन टेम्परेचर रखता है, ठीक है, मतलब शुरुआती में ही, शुरुआत में ही, शुरुआत में ही ये अपने टेम्परेचर को बिल्कुल हाई पे लेके चलता है, जबकि वुड में आप जब किसी लकड़ी को जलाएँगे तो धीरे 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 वो अपने टेम्परेचर को बढ़ाता है, जबकि एलपीजी शुरुआत से ही अपने इग्निशन टेम्परेचर को बढ़ाकर चलता है। इसलिए एलपीजी पे खाना जल्दी बन सकता है, जबकि लकड़ी पे धीरे और कोयले पे इन तीनों के मीडियम में बन सकता है। तो वही पूछा जाता है कि बताइए एक उत्तम ईंधन की, एक आइडियल फ्यूल के क्या गुण होते हैं, एक उत्तम ईंधन के, एक आइडियल फ्यूल के क्या गुण होते हैं। तो पहला गुण, पहला है it should have a high calorific value. भाई कैलोरीफिक वैल्यू क्या होनी चाहिए? हाई होनी चाहिए, जैसे एलपीजी की है। दूसरा, it should burn without giving out any smoke and harmful gases, मतलब जब ये जले तो हार्मफुल गैस ना निकाले और कोई धुआँ ना निकाले, बिल्कुल ठीक है। अगला, it should have a proper ignition temperature, मतलब इनकी इग्निशन टेम्परेचर जो हो वो बिल्कुल प्रॉपर तरीके से हो, मतलब लगते, मतलब जलाया और शुरू कर दिया भाई इसने काम, ये नहीं धीरे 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 हीट पकड़ रहा है, ऐसे नहीं, जलाते ही शुरू हो जाए काम पे। अगला, it should cheap and easily available, सस्ता होना चाहिए और आसानी से। अब देख लो भाई एलपीजी का सिलेंडर आप चौदह किलो का सिलेंडर लाते हो, आपका लगभग लगभग एक महीना चल जाता है, जबकि आप अगर मैं कह रहा हूँ चौदह किलो लकड़ी लेकर आओ, दो दिन भी खाना नहीं बना सकते आप। तो भाई चौदह किलो एलपीजी और चौदह किलो लकड़ी में देख रहे हो कितना फर्क है, मतलब कम से कम मतलब कम से कम मास में ज्यादा एनर्जी दे रहा है, और ये ज्यादा ज्यादा मास में भी कम एनर्जी दे रहा है, ठीक है। और ऊपर से क्या भाई आसानी से मिल जाएगा, ये सस्ता है भाई। चौदह किलो सिलेंडर का दाम हो रहा है छह सौ, चौदह किलो लकड़ी लेने जाओगे, ठीक है, भले ही आपको सस्ता मिल जाएगा, लेकिन भाई आपकी वैल्यू ये, ये भी तो देखो, ये चौदह किलो छह सौ रुपए में देके एक महीने आपका चल रहा है, एक महीने। और अगर मैं कहूँगा कि छह सौ रुपए में क्या आपको ये इतनी लकड़ी दे देगा कि एक महीने तक चल सके? कभी नहीं देगा ये, ठीक है।
तो अगला क्या है, it should be easily easy to handle, जलाने में भी आसान हो। भाई एलपीजी में तो क्या करते हो, बस ऑन कर देते हो उसका वो जो स्विच होता है जो भी होता है और आग जल पड़ती है। लेकिन वुड में भाई डालो, जलाओ, फूकनी से फूक मारो, धीरे धीरे आग पकड़ेगी, तो बड़ा मतलब हैंडल करना बड़ा मुश्किल है, हर किसी के बस की नहीं है। आजकल तो छोटे छोटे बच्चे एलपीजी जला लेते हैं, लेकिन अगर हम कहेंगे कि भाई लकड़ी जला के दिखाओ, पॉसिबल जल्दी नहीं होगा। सेफ टू ट्रांसपोर्ट, लाना ले जाना बहुत आसान है। इसको क्या है, स्कूटी में भी रख लिया, लेकर आ गए। लकड़ी, लकड़ी एक महीने की, अगर मैं कहूँगा एक महीने के लिए आपके जो घरों में राशन यानी जो तैयार होता है, जो खाना तैयार होता है, एक महीने की लकड़ी लेकर आ जाओ स्कूटी पे, हालत खराब हो जाएगी अच्छे अच्छे की, है ना भाई। क्यों? क्योंकि भाई ट्रांसपोर्ट करना इतना आसान नहीं है। एंड कन्वीनियंट टू स्टोर, और रखना भी बहुत आसान है। ये तो क्या है, एलपीजी सिलेंडर में होता है भाई, किचन में साइड में एक कोने की जगह पकड़ लेता, बात खत्म। लेकिन ये अगर मैं कहूँगा एक महीने की लकड़ी आप अपने किचन में रख लो तो आपके खड़े होने की जगह भी नहीं बचेगी। आपके खड़े होने की जगह तो छोड़ो, मतलब हो सकता है भाई आसपास जो सामान रख रहे हो उसके लिए भी जगह ना बचे। क्यों? क्योंकि किचन बन, जो कोई भी इंसान बनवाता है तो अपने इतनी ही सहूलियत के बना सकता है कि दो इंसान खड़े हो जाए, ठीक है, या तीन इंसान आ जाए ज्यादा से ज्यादा, और भाई अपना सामान वामान उठा सके, बस, इससे ज्यादा कुछ नहीं। चलिए आगे, हाँ, it should not leave much ash behind after burning, मतलब जलने के बाद ज्यादा राख भी ना छोड़े, वो भी एक अच्छी चीज है, जैसे ये राख नहीं छोड़ता। It should burn smoothly, और ये बहुत ही स्मूथली बर्न हो जाए, जल जाए, तो इसे आइडियल फ्यूल, उत्तम ईंधन कहा जाता है। ठीक है बच्चों, अब धीरे धीरे क्या है, कन्वेंशनल SOURCE OF ENERGY जो आज हमारे दुनिया में बहुत अच्छे से फैल गए हैं, ठीक है। जैसे कि बच्चों फॉसिल फ्यूल्स, जीवाश्म ईंधन की अगर मैं आपको कहानी सुनाऊं तो जीवाश्म ईंधन क्या है, फॉसिल फ्यूल्स क्या है, जैसे कि इसकी कहानी है कि आज से कई लाख, हजारों साल, लाखों साल पहले क्या हुआ कि भाई प्रलय आया। प्रलय मतलब क्या भाई, ये ना एक बहुत बड़ा आग का गोला हुआ करता था, ये धरती तो थी नहीं, ठीक है, बहुत बड़ा सा प्लेनेट हुआ करता था या गोला के हुआ करता था, ठीक है, और उसमें बहुत भयंकर धमाका हुआ, जिसे big bang theory, big bang theory का नाम सुना या आप होगा आपने, ठीक है। बिग बैंग हुआ, बहुत तगड़ा विस्फोट हुआ, जिसके विस्फोट होने से, जिसके ब्लास्ट होने से भाई ये सारे के सारे बिखर गए और कुछ टुकड़ों में, कुछ बड़े-बड़े टुकड़ों में टूट गए, और उस पर धीरे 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 जो भी आके जमता गया वो धीरे धीरे अलग होते चले गए। कोई गैस का गुब्बारा बन गया, कोई कुछ बन गया, कोई मिट्टी विट्टी आ गई, किसी पे भाई जीवन आ गया, जैसे कि अर्थ, इस पे भाई क्या आ गया, जीवन आ गया। तो इसलिए लोग यहाँ पर धीरे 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 जैसे जैसे समाज आगे बढ़ा वैसे वैसे भाई इनकी नींव आती गई, ऐसा माना जाता है। तो जब ये माना जाता है कि जब इससे पहले जब इंसान वगैरह नहीं थे तो कौन थे, बहुत बड़े-बड़े जानवर हुआ करते थे, जैसे डायनासोर वगैरह हुआ करते थे। तो वो सब ना इस प्रलय के अंदर क्या हुआ, दब गए।
क्या हो गया? प्रलय के अंदर आके भाई क्या हो गए? वो दब गए। और दबने के बाद क्या हुआ भाई कि वो दबने की वजह से पेड़ पौधे जानवर जितने भी थे वो इसके अंदर रह के गल सड़ गए। क्या हो गए भाई? गल सड़ गए पूरी तरीके से, ठीक है। और वो गलने सड़ने की वजह से उनके अंदर ना ऑयलनेस आ गई, और वो ऐसा ऑयल हो गया जो फ्लेमेबल था, मतलब जलन ज्वलनशील था, अगर उसको जलाएँ तो बड़े आराम से जल जा रहा था, ठीक है। जैसे कोयला, कोल, कोल एक ऐसा पत्थर बना जो भाई जमीन के अंदर दब तो गया, लेकिन जब उसको जलाने की प्रोसेस किया गया तो उसमें एक ऐसा ऑयल आ गया जो जलाने पे जल जा रहा था। तो इसलिए उस कोयले को जब जला के देखा और वो जल गया तो उसे भी एक फ्यूल का नाम दे दिया गया, ठीक है। अगला पेट्रोलियम, ठीक है बच्चों। तो पेट्रोलियम क्या है भाई? ये एक गाढ़ा बदबूदार काले कलर का लिक्विड है, गाढ़ा बदबूदार काले कलर का लिक्विड है जो भाई क्या जिस जो एक ऑयल का काम करता है, और जब जलाया जाए तो उसमें से भाई प्रॉपर तरीके से आग जलती है और इग्निशियस टेम्परेचर भी बहुत हाई होता है। तो इस प्रकार से जब इनको धीरे धीरे वैज्ञानिक बनना शुरू हुए, लोग साइंटिस्ट बनना शुरू हुए, तो इन्होंने इसके ऊपर टेस्ट किया और फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन के द्वारा, किसके द्वारा? फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन के द्वारा, प्रभाजी आसवन के द्वारा इसमें क्या किया गया बच्चों, प्रभाजी आसवन के द्वारा क्या किया इसमें कि इसको प्रॉपर तरीके से अलग किया गया और इसमें से कई सारी चीजें निकली, जैसे भाई पेट्रोल निकला, डीजल निकला, केरोसिन ऑयल निकला, एलपीजी गैस निकली, सीएनजी गैस निकली, है ना। और भाई आप वैसलीन लगाते हैं, अभी ठंड आएगा, होंठ फटते हैं, गाल फटते हैं, तो वैसलीन लगाते हैं ना, तो वैसलीन निकली, वो भी पेट्रोलियम से ही निकलता है। तो इतनी सारी चीजें बच्चों ये हमारे को पेट्रोल से यानी पेट्रोलियम से मिल जाती हैं। जैसे कि पेट्रोलियम गैस, एलपीजी गैस, आप अच्छे से जानते हो एलपीजी गैस के अंदर जो मेन होता है वो ब्यूटेन होता है बच्चों। क्या होता है? ब्यूटेन। साथ में प्रोपेन और मीथेन भी होते हैं, लेकिन ब्यूटेन की मात्रा सबसे ज्यादा होती है, ठीक है। और ये ब्यूटेन की मात्रा सबसे ज्यादा होने के साथ साथ आपको पता है ये जलने पे कभी भी राख नहीं छोड़ती और स्मूथली जल जाती है, ठीक है। अच्छा, इसमें ना बच्चों बिल्कुल भी स्मेल नहीं होती, बदबू नहीं होती। लेकिन अब आप कहोगे कि सर जब सिलेंडर में से गैस निकलती है हमें तो बदबू आती है, तो बच्चों वो बदबू ना ब्यूटेन की या प्रोपेन की या मीथेन की नहीं होती, वो बदबू होती है इथाइल मरकैप्टन की। वो इसी वजह से होती है कि भाई बच्चों पता है क्या, जो हम ये आ, सिलेंडर जब यानी कि सिलेंडर में गैस भरी जाती है ब्यूटेन वगैरह, तो उसके अंदर ना थोड़ा सा इथाइल मरकैप्टन डाल देते हैं। क्यों? ताकि अगर हल्की सी भी गैस लीक हो तो इनको पता चल जाए, किसको, लोगों को पता चल जाए कि हाँ भाई कहीं गैस लीक हो रही है, इससे हमें खतरा ना हो। क्योंकि अगर अनजाने में भी किसी ने माचिस, माचिस वगैरह जला दी तब तो आग लग जाएगी भाई, उसका तो बहुत बड़ा नुकसान है भाई, लाइफ भी लॉस हो सकती है। तो इस वजह से क्या है भाई कि उसमें थोड़ा सा इथाइल मरकैप्टन डाल देते हैं ताकि उसकी महक से पता चल जाए कि हाँ भाई कहीं पे गैस की लीकेज हुई है। इसी तरीके से आता है फिर natural gas, compress natural gas, ठीक है, सीएनजी। इसमें क्या होता है, इसमें मीथेन मेन होता है। इसमें कौन मेन होता है? मीथेन मेन होता है। लगभग 95% इसके अंदर मीथेन होती है, ठीक है। और ये भी फ्लेमेबल होता है, ठीक है। इसके गैस के द्वारा आपको अच्छे से पता है गाड़ी, बस वगैरह ये सब चलती है। तो बच्चों इसलिए इसलिए इन सब चीजों का इस्तेमाल करना चाहिए क्योंकि ये धुआँ राख वगैरह नहीं छोड़ती। अगला बच्चों, इस प्रकार से पेट्रोल वगैरह ये सारी चीजें किसमें आते हैं, फॉसिल फ्यूल्स में आ जाते हैं। ठीक है बच्चों, चलिए इसके आगे का आप शुरू करते हैं एक नया टॉपिक जो आपको अलग-अलग प्रकार की एनर्जी शो करके दिखाएगा, जिनमें से सबसे पहले आता है बच्चों थर्मल पावर प्लांट। ठीक है, एक मिनट बच्चों, चलिए शुरू करते हैं। हाँ जी, तो अगला टॉपिक है थर्मल पावर प्लांट। बच्चों देखो, थर्मल पावर प्लांट में क्या होता है, एक बड़ा सा गड्ढा खोदा जाता है, ठीक है, और पता है भाई वहाँ पे पानी वानी की इतनी व्यवस्था नहीं है, हर चीज की मतलब हर चीज से प्रॉपर तरीके से व्यवस्था नहीं है, हल्की फुल्की है। अब ये क्या किया जाता है, एक बड़ा सा टंकर बनाया जाता है जिसे बॉयलर बोलते हैं, बॉयलर, ठीक है। इसके नीचे भाई भट्टी जला देते हैं, फर्नेस जला देते हैं, आग लगा देते हैं, यहाँ आग लगा दीजिए, और इसके अंदर पानी भर देते हैं, ठीक है। और यहाँ से दो हाई प्रेशर पाइप निकाली जाती है। क्या निकाली जाती है? दो हाई प्रेशर पाइप निकाली जाती है इधर से, और इसमें एक टरबाइन लगाया जाता है, ऐसे टरबाइन लगाया जाता है, और इस एक टरबाइन से एक शाफ्ट बनाया जाता है, और इस शाफ्ट से एक जनरेटर बनाया जाता है, और इस जनरेटर से तार और इसको कनेक्ट किया जाता है पावर हाउस से। ठीक है जी, चलो अब देखो होगा क्या बच्चों। एक बड़ी सी भट्टी बनाई गई, बड़ा सा फर्नेस बनाया गया, उसमें पानी डाला गया, वाटर डाला गया, ठीक है, बॉयलर है, नीचे आग डल, जलाई गई, भट्टी थे। अब जब आग जलाएँगे तो बच्चों आपको पता ही है, भाप निकलेगी, स्टीम निकलेगी, क्या निकलेगी? स्टीम निकलेगी। ठीक है बच्चों, अब स्टीम से होगा क्या? स्टीम से ये पाइप लगाई जाएगी, ये प्लांट है, थर्मल पावर प्लांट, मतलब हीट से, देख रहे हो हीट पैदा की, हीट से भाई स्टीम पैदा हुई, स्टीम से क्या होगा भाई, ये भाप हाई प्रेशर होने की वजह से इधर जाएगा। क्यों? हाई प्रेशर पाइप का मतलब क्या? पाइप अपने प्रेशर से अपनी तरफ खींच रहा है। जैसे आप लोगों ने वैक्यूम प्रेशर देखा है ना, वैक्यूम प्रेशर क्या होता है? प्रेशर से अपनी तरफ खींच लेता कूड़े को, बस उसी तरीके से प्रेशर से इस भाप को अपनी तरफ खींचा जाएगा। भाप को क्या खींचा जाएगा? स्टीम को। ये सब स्टीम है, स्टीम, भाप, भाप को अपनी तरफ क्या किया जाएगा? खींचा जाएगा, और खींच के बड़े प्रेशर से इस टरबाइन पे हिट किया जाएगा। ये कौन है? टरबाइन, ठीक है, हिंदी में भी यही बोलते हैं। टरबाइन पे हिट किया जाएगा। टरबाइन पे जैसे हिट करेंगे टरबाइन घूमने लगेगा, और टरबाइन घूमेगा तो ये होता है शाफ्ट। क्या होता है? शाफ्ट। शाफ्ट भी घूमने लगेगा, शाफ्ट घूमेगा तो जनरेटर स्टार्ट हो जाएगा। जनरेटर क्या हो जाएगा? स्टार्ट हो जाएगा, जनित्र जो है स्टार्ट हो जाएगा। और जब जनित्र स्टार्ट हो जाएगा तो इलेक्ट्रिसिटी बनना शुरू हो जाएगी, विद्युत बनना शुरू हो जाएगा। ठीक है जी, विद्युत बनना शुरू हो जाएगा। और जब विद्युत बन जाएगा तो जितनी भी इलेक्ट्रिसिटी इकट्ठा होगी उसे कहां पे इकट्ठा कर लिया जाएगा? पावर हाउस में इकट्ठा कर लिया जाएगा। और इस तरीके से आसपास के गांव वालों को क्या करा जाएगा भाई? इलेक्ट्रिसिटी भेजी जाएगी। तो फिर से समझेंगे, पानी को बॉयल किया, बॉयल करके स्टीम बनाया, स्टीम को, स्टीम को हाई प्रेशर पाइप से, हाई प्रेशर पाइप से, हाई प्रेशर पाइप से, उच्च दाब पाइप से बड़ी तेजी से टरबाइन पे मारा जाएगा, और टरबाइन घूमेगा, टरबाइन घूमेगा तो शाफ्ट घूमेगा, शाफ्ट घूमेगा तो जनरेटर स्टार्ट होगा, जनरेटर स्टार्ट होगा तो इलेक्ट्रिसिटी बनेगी, और इलेक्ट्रिसिटी को पावर हाउस में स्टोर कर लिया जाएगा। और फिर भाई जहां तक भी, जहां तक भी इनकी रीच होगी वहां तक के गांव में, शहरों में ये क्या किया जाएगा भाई, इलेक्ट्रिसिटी को पहुंचाया जाएगा, ताकि लोग अपने रेगुलर लाइफ में इसका प्रयोग कर सकें और अपने जीवन को आसान बना सकें। समझ में आ रही है बात बच्चों? तो इस तरीके से बच्चों थर्मल पावर प्लांट की उत्पत्ति हुई, थर्मल पावर प्लांट बनाया गया, ठीक है, और इस तरीके से हम लोगों ने इसके बारे में पढ़ाई की, ठीक है। तो आज मैं यहीं तक पढ़ा रहा हूं क्योंकि काफी लंबे नोट्स हैं, आपको नोट भी करना पड़ेगा, पीडीएफ फॉर्म में मैं दूंगा इसे, ठीक है। तो अगली क्लास में मैं आप लोगों को हाइड्रो इलेक्ट्रिक एनर्जी वगैरह, डैम वगैरह पढ़ाऊंगा, ठीक है। चलिए, लगभग तीन क्लास का चैप्टर है, ज्यादा बड़ा है नहीं चैप्टर, ठीक है, दो से तीन क्लास का चैप्टर है। और परसों यानी कि जब फ्राइडे को मैं आऊंगा तो फ्राइडे को ये चैप्टर प्रॉपर तरीके से खत्म हो जाएगा, ठीक है। चलिए, इसके नोट्स आपको मिल जाएंगे, नेक्स्ट क्लास में आगे बढ़ेंगे इससे। चलिए, बाय।